हेलो my dear friend, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। मंडे को मार्केट क्या कर सकता है इस बारे में आपको एक प्रेडिक्शन वीडियो बताने जा रही हूँ। टेलीग्राम आप ज़रूर देखिएगा हमारा, क्योंकि बहुत अच्छी अच्छी मूव्स पकड़ी हैं हमने उसमें, इसलिए टेलीग्राम चैनल को ज़रूर चेकआउट करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। देखिए ये बहुत ही ज़्यादा डायरेक्ट मूव थी मार्केट में, इस वजह से यहाँ पे एसएल नहीं थे। तो आप देख सकते हैं कि मार्केट यहाँ पे, जो मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ कि यहाँ पे ये जो लैडर पैटर्न बनाते हुए चल रहा है इस तरीके से, फिर इस तरीके से, फिर ब्रेकआउट दे देगा, जो लैडर पैटर्न बना रहा है, तो ऊपर एसएल ना होने के कारण यहाँ पे सिर्फ एक ग्रीन कैंडल है। तो आप देख सकते हैं कि मार्केट ने बिल्कुल इसी लेवल से रिवर्सल लिया और उसके बाद क्या धुआंधार गिरा है, क्योंकि मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे एक अच्छी खासी ट्रेंड लाइन बनाई है। ये 30 मिनट का टाइम फ्रेम है, आप 15 पे 5 पे देखेंगे तो आपको एक, एक प्रॉपर ट्रेंड लाइन यहाँ पे दिखाई देगी जिसे मार्केट ने निकाला है, बायर को मतलब मार्केट ने निकाला है। ओके, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जब मार्केट था तो उसके बाद यहाँ खुला था, फिर इसने इस तरीके से रिवर्सल लिया, यानी कि ट्रेंड कौन सा है, ट्रेंड जो है नीचे का चल रहा है मार्केट में। banknifty 30 मिनट का चार्ट है ये। तो इसमें आगे क्या करना चाहिए, देखिए अगर इसमें फ्लैट ओपनिंग होती है तो सबसे पहले इसमें हमें एसएल की स्थिति पता होनी चाहिए। तो एसएल की स्थिति ये है कि अभी फ़िलहाल मार्केट ने चूंकि यहाँ से रिवर्सल लिया है तो यहाँ पे मार्केट में एक सेलर मौजूद है। इसमें आपको एक बहुत ही बढ़िया ट्रेड भी बताऊंगी, इसीलिए आप इसके साथ वीडियो के साथ बने रहिए, बहुत बढ़िया ट्रेड बताऊंगी। अगर मार्केट ने ऐसा किया तो बहुत अच्छे पॉइंट्स आपको मिलेंगे। तो इस लेवल से मार्केट ने सेलर बिठाया है तो नीचे एसएल नहीं है, और ये भी बहुत ज़्यादा बड़ी कैंडल है तो यहाँ पे भी एसएल नहीं है। ऑब्वियसली जिसने भी यहाँ से पुट खरीदा होगा तो उसने यहाँ पे एक हरी कैंडल आने पे ही एग्जिट हो गया होगा वो, तो इस वजह से यहाँ पे भी एसएल नहीं है। तो ऐसी दिशा में जब ऊपर नीचे एसएल नहीं है तो क्या होना चाहिए, मार्केट को कंसोलिडेट होना चाहिए। जब मार्केट कंसोलिडेट होगा तभी वो एसएल क्रिएट करेगा अपने। तो इसमें आप ज़रूर से ज़रूर ये देखें कि लास्ट टाइम पे मार्केट ने ये ट्रैपिंग करी है, क्योंकि ये जितने भी थे ये ख़त्म हो गए, अब उसे फिर पैसा चाहिए तो इसने यहाँ पे पैसा लगवाना स्टार्ट कर दिया, कॉल की पोजीशंस लगवानी स्टार्ट कर दी। तो ये आप देख पा रहे होंगे कि ये एक अपने आप में एक डिसीजन कैंडल भी है। ये देखिए मैंने चार्ट थोड़ा सा बड़ा करके दिखाया है, ये एक डिसीजन कैंडल भी है, ये बहुत ही क्लियर डिसीजन कैंडल है। तो आप इस डिसीजन कैंडल पे ट्रेड ले सकते हैं। ये ऊपर की तरफ काटता है तो आपको ये मिलेगा, नीचे की तरफ काटता है तो आपको इस तरफ मिलेगा। ओके, मगर आप इसमें बहुत ही हाई टारगेट्स की अपेक्षा ना रखें। अगर आपको ऊपर की तरफ काटता हुआ दिखाई दे तो आप इसमें यहाँ तक के टारगेट लेने की कोशिश करें, क्योंकि देखिए मार्केट इसे निकालेगा नहीं निकालेगा ये कहना बहुत मुश्किल है। यही सिनेरियो देखिए निफ्टी में भी है। निफ्टी में आपको एक कैंडल दिखाई दे रही है और इसमें भी ये जो कैंडल है ये एक डिसीजन कैंडल है banknifty की तरह।
ये देख लीजिए आप, ये भी एक डिसीजन कैंडल है, मगर आपको टारगेट्स कहाँ तक के मिलेंगे एक बार में वो आपको banknifty के चार्ट से ज़्यादा पता चल रहा है। अब बारी है ट्रेड की, तो देखिए मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि वैसे तो चार्ट अगर देखिए फ्लैट ओपन होता है तो कंसोलिडेट ही करेगा, मगर फिर भी कंसोलिडेशन के बाद एक बजे साढ़े बारह बजे इस टाइम के करीब अगर आपको चार्ट इस तरीके से दिखाई देता है कि आपको ये जो लेवल है मार्केट मारूबुजू से निकालता हुआ दिखाई देता है, किसी भी एक स्ट्रॉन्ग बाइंग कैंडल से मार्केट ये कैंडल निकालता है, आपको लगता है कि हाँ इसका हाई कट गया, ऐसे नहीं ज़रा सा सा थोड़ा अच्छा सा निकालता हुआ दिखाई देता है, तो आप इसमें कॉल साइड की ट्रेड देख सकते हैं, तो आपको इसमें अच्छे टारगेट्स मिलेंगे। देखिए मिनिमम आपको यहाँ तक के टारगेट्स तो मिल ही जाने चाहिए, मिनिमम यहाँ तक के टारगेट्स आपको मिलने चाहिए। ये मैं आपको कैंडल वाइज ट्रेड बता रही हूँ, कैंडल की साइकोलॉजी ऐसी कह रही है, इस वजह से आपको ये ट्रेड बता रही हूँ। और निफ्टी में भी मैं आपको ये चीज़ बता देती हूँ, जो लोग निफ्टी ट्रेड करते हैं कि देखिए ये अगर ऊपर की तरफ निकलता है तब तो आपको पता ही है, मगर थोड़ा सा ये लेवल ऊपर की तरफ निकलेगा अगर ये तो थोड़ी बहुत ट्रैपिंग ज़रूर करेगा, तो एकदम ट्रेड ना लें। मगर अगर ये कैंडल, ये जो लेवल है, ये जो लेवल अगर निकलता है मारूबुजू से काटता है एज banknifty मैंने आपको बताया, तो आपको इसमें जो है यहाँ तक के टारगेट्स देखने चाहिए। सबसे पहले सबसे पहले आपको यहाँ तक के टारगेट ज़रूर देखने चाहिए। ओके, इसके ऊपर जाने की भी संभावना है, ऊपर भी जा सकता है ये, मगर सबसे सेफ टारगेट आपको यहाँ तक के मिलेंगे। तो आशा है आपको चीज़ें समझ में आएंगी। जो चार्ट जिस तरीके से बता रहा था चीज़ को, मैंने वो आपको बताने की कोशिश की है। आप ज़रूर से ज़रूर हमारा टेलीग्राम चेकआउट कीजिए। चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबाइए और कमेंट ज़रूर कीजिए। इसी आशा के साथ आपसे विदा लेती हूँ। Thank you very much.